हाँ जी, गुड इवनिंग। तो डेरिवेटिव का टेस्ट पेपर चेक करके काफ़ी कुछ लोगों को मिल गया होगा और कुछ लोगों को अभी भी नहीं मिला होगा, तो आज या कल में मिल जाएगा। ठीक है, रिवीजन पूरी तरह से हो चुका है और अधिकतर क्वेश्चन कमोडिटी फ्यूचर से होते हैं। ठीक है, ठीक है सर। अब बात करते हैं interest rate risk management. Revision मैंने आपसे ये कहा था कि रिवीजन किससे करोगे, सीए के जो रिवीजन वीडियो डले हैं उससे आपने कर लिया है। उसी की जैसे डेरिवेटिव है उसी की तरह मैंने इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट के पास्ट ईयर्स के सारे क्वेश्चन निकाल के रखे। अब बात यह है सर, क्या अधिकतर क्वेश्चन कहाँ से? अधिकतर क्वेश्चन है इंटरेस्ट रेट स्वैप से। मैं आपको रिवीजन वीडियो भी डिस्क्रिप्शन, जिन्होंने नहीं देखा होगा रिवीजन जो है ना इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट का, उसका वीडियो डाल देता हूँ। और साथ में मैं आपको जो क्वेश्चंस है ना पास्ट ईयर्स के, उसका भी लिस्ट, उसका भी पीडीएफ डाल देता हूँ। अब समझने की कोशिश करना। अगर मैं कहूँ रिवीजन में मैंने क्या करवाया हूँ, मैंने आपको एफआरए करवाया हूँ, मैंने आपको इंटरेस्ट रेट फ्यूचर करवाया हूँ, मैंने आपको गारंटी करवाया हूँ, कैप कॉलर फ्लोर करवाया हूँ, ये सब की सब टॉपिक CMA फाइनल के स्टडी मैट में है। लेकिन एग्जाम की बात करूं तो एग्जाम में सिर्फ और सिर्फ स्वैप के क्वेश्चन आए हुए हैं। तो स्वैप हमारे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इंटरेस्ट रेट स्वैप। सारे क्वेश्चंस करवाया हूं, ऐसा नहीं है कि मैंने आपकी जो सीएमए की क्लास है उसमें ये क्वेश्चंस नहीं करवाया हूं जो अभी पढ़ाने जा रहा हूं, पर फिर भी एक गो थ्रू कर लेते हैं, ज्यादा दिक्कत नहीं। तो आ जाए, यस, बिना टाइम पर। सर इसका टेस्ट क्या होगा? टेस्ट के विषय में आप मुझे सजेस्ट कीजिए। चैप्टर वाइज टेस्ट लेने में और फिर उसको पेपर चेक करने में टाइम ज़्यादा कंज्यूमिंग हो रहा है, टाइम मेरा ज़्यादा कंज्यूम हो रहा है। तो मैं ये सोचता हूँ कि यार दो चार चैप्टर, चार पांच चैप्टर एक बार रिवीजन हो जाए, उसके बाद मैं आपका टेस्ट ले लूँ, फिर चार चैप्टर रिवीजन हो जाए फिर टेस्ट ले लूँ, और फिर फुल फ्लेज में दो तीन टेस्ट ले लूँ, खत्म हो जाएगा। ये ज़्यादा अच्छा लग रहा मुझे। चैप्टर वाइज में तो यार डेली बेसिस पे आपको रिवीजन फिर टेस्ट, उतना टाइम हमारे पास बचा नहीं है। और कैपिटल बजटिंग और लीजिंग, उसका क्या करना वो मैं बता रहा हूँ। हाँ, उसका रिवीजन वीडियो आएगा, डरना मत, उसका रिवीजन वीडियो आएगा पक्का, फॉरेक्स के बाद आएगा। यार पहले इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट खत्म करें। तो पहला ये क्वेश्चन है, आ, जितने भी क्वेश्चन है सब स्वैप के, कुछ क्वेश्चन डिस्कस करूंगा मैं जो काम के।
सीएमए इंस्टीट्यूट के सीएमए के मैं क्वेश्चन पेपर देखा हूँ और सीए के क्वेश्चन, सीए में जो सजेस्टेड है उसमें डायग्राम नहीं बनाया जाता, जबकि सीएमए में स्वैप के क्वेश्चंस में डायग्राम बनाया जाता है और डायग्राम भी अलग तरीके से बनाया जाता है। वो मैं डिस्कस कर लेता हूँ कि किस तरह से आपको डायग्राम बनाना। ये क्वेश्चन देखते हैं क्या लिखा। लिखा है company A has outstanding debt on which it currently pays a fixed rate साढ़े नौ परसेंट। एक कंपनी ए है जिन्होंने ऑलरेडी, अ, उधार ले रखा पैसा और फिक्स रेट पे उधार ले रखा, तो फिक्स रेट कितना, 9.5% पे वो इंटरेस्ट दे रहा है, 9.5। ठीक है, क्या करना चाहते हैं? बोले the company intend to refinance the debt with a floating rate interest and the best floating rate it can obtain a LIBOR plus 2%। कहना क्या चाहते हो? कहना ये चाहते हैं सर कि साढ़े नौ परसेंट अभी हम दे रहे हैं, उधार जो ले रखा ना, जो लोन ले रखा उस पर 9.5% दे रहा है फिक्स। कंपनी ए ये सोच रही है कि यार ये साढ़े नौ परसेंट वाले को पैसे वापस कर देते हैं और हम फ्लोटिंग पे उधार लेते हैं, फ्लोटिंग पे उधार लेके 9.5% को वापस कर देते हैं। तो आगे से हमें फिक्स नहीं देना पड़ेगा, हमें फ्लोटिंग रेट देना पड़ेगा। और फ्लोटिंग का रेट क्या चल रहा है, चल रहा है अभी LIBOR plus 2% floating rate. But company क्या चाहती है, कंपनी बोले हम भाई साहब लाइबोर से ज्यादा पे नहीं कर सकते, दिक्कत यही है। नो डाउट कंपनी ए को लाइबोर पे फ्लोटिंग पे उधार मिल सकता है, पर मार्केट में पता लगाने पे हमें देना पड़ेगा लाइबोर प्लस 2, और हम एग्री नहीं है। हम कहते हैं कि यार लाइबोर से ज्यादा देने का मतलब ही नहीं बनता, कुछ करना पड़ेगा। ऐसी और एक कंपनी है बी, और वो क्या फंडिंग चाहते हैं, बोले हमको तो फिक्स रेट पे उधार लेना है, ठीक है भाई। और फिक्स रेट क्या चल रहा है, बोले 13.5% फिक्स चल रहा है। फिक्स पे कंपनी भी अगर फिक्स रेट से उधार लेना चाहे ना तो उसको मिल सकता है, पर 13.5% पे मिल सकता है। पर वो कंपनी भी कहती कि भाई हम 12% से ऊपर तो नहीं देना चाहते। कहां से 12% आपको मिल ही 13.5% पे रहा, कुछ ना कुछ तो करना होगा। हालांकि और एक बैंक ने ऑफर किया कंपनी बी को कि आपको भी मिल सकता है लाइबोर प्लस 2 पे मिल सकता है आपको अगर आप उधार लेना चाहो। तो अब स्वैप करवाना है, क्या डील करना है, क्या इंटरेस्ट सेविंग होगा, बैंक को कितना फायदा होगा, ये सब। लेकिन मैं बार-बार आपसे बोल रहा हूं कि डायग्राम बना के काम किया है, तो वो डायग्राम बना दूं मैं। तो कौन-कौन है जी, एक कंपनी ए है, और एक कंपनी बी है और बीच में कौन है? इंटरमीडिएट बैंक। बैंक कौन सी? जो इन दोनों के बीच में स्वैप डील करवाएगी बैंक। देखो किस किस तरह से किया है, इस क्वेश्चन को किस तरह से बनाया, इंपॉर्टेंट है। और इस टाइप के टोटल मिलाकर दो क्वेश्चन एक जैसे क्वेश्चन ये है और एक क्वेश्चन नंबर फाइव। कंपनी ए ने क्या ऑलरेडी पैसा उधार ले रखा है? हाँ। कितना परसेंट दे रहा है? नाइन पॉइंट फाइव परसेंट ये बाहर दे रहे हैं नाइन पॉइंट फाइव। ठीक। कंपनी बी जो है वो कितना फिक्स चाहती है? थर्टीन पॉइंट फाइव परसेंट पे उसको मिल रहा है, पर वो बारह परसेंट से ज्यादा नहीं देना चाहते। तो हम कहते हैं ठीक है भाई, आप thirteen five, thirteen point five percent पे उधार मत लीजिए, आप लाइबोर प्लस टू पे उधार ले लीजिए। सर लेकिन वो तो फिक्स चाहता है, उसको फिक्स में हम कन्वर्ट करवा लेंगे। सर अगर वो थर्टीन पॉइंट फाइव परसेंट मतलब ही नहीं उस, उस रेट पे उधार लेने का तो सेंस ही नहीं बनता। तो उससे बी से हम बोल रहे हैं आप मार्केट से उठाइए पैसे और मार्केट में इंटरेस्ट देना, और मार्केट में इंटरेस्ट देना आप लाइबोर प्लस टू परसेंट। यहां तक कोई दिक्कत है क्या? नहीं सर, यहां तक कोई दिक्कत। अब इसके बाद सीएमए इंस्टीट्यूट क्या करता है? बोले कंपनी है, आप बाहर वालों को इंटरेस्ट कितना दे रहे हो मार्केट में? बोले साढ़े नौ परसेंट। तो बोले ठीक है, इंटरमीडिएरी आपको दे देगा कितना? साढ़े नौ परसेंट, आपका टेंशन खत्म। बोले हाँ मेरा तो टेंशन खत्म। और कंपनी भी, आपने मार्केट से पैसा उठाया, आप कितना दे रहे हो? बोले लाइबोर प्लस टू। तो बोले चलो हम दे देंगे आपको एल प्लस टू, आपका भी टेंशन खत्म। बोले हाँ हमारा भी टेंशन। अब बोले कंपनी आपका तो नलीफाई हो गया ना पूरा की पूरा। जी हाँ। बोले अब एक काम करो, आप कितना देना चाह रहे थे? बोले लाइबोर। तो आप एक काम करो, हमको दे दीजिए आप लाइबोर। और कंपनी भी आप कितना देना चाह रहे थे? बोले हम बारह परसेंट से ज्यादा की बात ही नहीं कर रहे। तो ठीक है ना, बोले कोई दिक्कत नहीं, आप हमें दे देना हाँ बारह, बस खत्म काम। उसकी वजह से इसका कॉस्ट कितना आ रहा है सर? इसका कॉस्ट आ रहा है लाइबोर, और इसका कॉस्ट कितना आ रहा है? इसका कॉस्ट आ रहा है बारह परसेंट। That's it, LIBOR इसका बारह परसेंट। अच्छा स्वैप नहीं करते, मान लो स्वैप नहीं करते तो कंपनी ए आपको कित-, फिर तो बोले मुझे कितने में करना पड़ता, अगर स्वैप नहीं होता तो फिर मुझे लाइबोर प्लस टू परसेंट पे उधार लेना पड़ता। इट मीन्स आपने कितना सेविंग्स किया, दो परसेंट, मतलब टू हंड्रेड बेसिस पॉइंट्स, दो सौ बेसिस पॉइंट्स बचा लिया। और आप भी अगर स्वैप नहीं होता तो आपको थर्टीन पॉइंट फोर परसेंट पे उधार लेना पड़ता, मतलब हमने आपका वन पॉइंट फोर परसेंट बचा लिया, थर्टीन पॉइंट फाइव परसेंट सॉरी, मतलब वन फिफ्टी बेसिस पॉइंट्स आपको भी फायदा हो गया, वन फिफ्टी, डेढ़ परसेंट का फायदा। बैंक को कुछ फायदा हो रहा है कि नहीं हो रहा, बस इतना सोच लेते, बात खत्म करते। देखिए सर बारह परसेंट आ रहा है, साढ़े नौ जा रहा है, ठीक, तो बारह माइनस नाइन पॉइंट फाइव, तो सर बच गया हमारा टू पॉइंट फाइव परसेंट। बारह आ रहा है बैंक के पास, साढ़े नौ जा रहा है, और लाइबोर आ रहा है और प्लस टू जा रहा है, मतलब दो परसेंट एक्स्ट्रा जा रहा है, तो इसमें से माइनस कर देते, ढाई बचा लेकिन दो एक्स्ट्रा गया, तो उस हिसाब से बैंक को भी फायदा है फिफ्टी बेसिस पॉइंट्स, फिफ्टी बेसिस पॉइंट्स बैंक को भी फायदा हो गया। बस यही पूछा है, पहले ये बताना कि स्वैप कैसे हो रहा, तो वो सारी कहानी लिखोगे। दूसरा बताओ कितना सेविंग्स कर रहे हो, इसका दो सौ बेसिस पॉइंट्स, उसका एक सौ पचास बेसिस पॉइंट्स, और बैंक को कितना फायदा पचास बेसिस पॉइंट्स, बात खत्म हो जाएगी। ठीक है, जिन्होंने स्वैप कर रखा उनके समझ में आ जाएगा। ये हमारे सीएमए इंस्टीट्यूट का सॉल्यूशन है, वही चीज बता रखा है, बस यहाँ इन्होंने गलती क्या कर दिया, यहाँ ट्वेल्व परसेंट लिखा होना चाहिए था, टेन परसेंट। ठीक है सर, और फाइनल सॉल्यूशन देखिए तो फाइनल सॉल्यूशन आपके सामने दिख रहा होगा, सेविंग्स दिखाई दे रहा होगा दो सौ बेसिस पॉइंट्स, वन फिफ्टी बेसिस पॉइंट्स, और बैंक को कितने का फायदा है फिफ्टी बेसिस पॉइंट्स। ये बता देना कि इसको दो सौ बेसिस पॉइंट्स, इसको एक सौ पचास बेसिस पॉइंट्स का फायदा। दैट्स इट। अच्छा क्वेश्चन था वैसे। ठीक है, ठीक है, आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर टू। क्वेश्चन नंबर टू जैसा तो हमने बहुत किया है, इसमें डायग्राम ये जो लिखा हुआ है ना, ये जो लिखा हुआ है ये क्या लिखा हुआ है सर, ये वही लिखा हुआ है जो मैं डायग्राम के थ्रू डिस्कस कर रहा हूं, बस और कुछ नहीं। बात करें IB and BT face the following interest rate, IB और बीटी, फ्लोटिंग रेट दिया है और फिक्स रेट दिया है। ठीक है जी, ठीक है सर।
फ्लोटिंग और फिक्स दोनों लिए। सर आईबी को फ्लोटिंग में फायदा है, यस, कितने परसेंट का? सर आईबी को फ्लोटिंग में फायदा है 0.5%, और सर आईबी को फिक्स में भी फायदा है, कितना? 1.5%। किसमें ज्यादा फायदा है? सर फिक्स में ज्यादा फायदा है तो आईबी को किस हिसाब से उधार लेना चाहिए? फिक्स। लेकिन आईबी फिक्स में उधार नहीं लेता होगा। IB wants to borrow at floating rate. हाँ, अगर जिसमें फायदा उसी में उधार ले रहे तो स्वैप हो ही नहीं सकता। ये तो मैंने पहली बात डिस्कस कर चुका हूं। इट मीन्स हमें सबसे पहले डिजायर्ड बोरिंग लिखना पड़ेगा, और डिजायर्ड बोरिंग दिख रही है। आईबी किस रेट पे चाहता है? फ्लोटिंग, स्टार लगा। और बीटी क्या चाहता होगा? फिक्स। बस अब डायग्राम बना लेते हैं। सर सीएमए इंस्टीट्यूट ने तो डायग्राम नहीं बनाया है, फिर कैसे करोगे? पर उसने इस तरह से इफेक्टिव निकाला है, ठीक है, आप ऐसे भी निकाल सकते हो। इट मीन्स इसने जो इस तरह से जो लिखा है ना, वो इसी का मैं डायग्राम बनाने जा रहा हूं, बस और कुछ नहीं। चलो देखिए, आईबी, बीटी और इंटरमीडिएट बैंक। आईबी किस हिसाब से उधार ले रहा है? सर एब्सोल्यूट एडवांटेज और कंपैरेटिव एडवांटेज में करवा रखा हूं, है ना यार, अब मत बोलना कि सर आईबी को उधार ले रहा है, इससे उधार लेना चाहिए। हम कहेंगे नहीं भाई आईबी आप इस रेट से उधार मत लीजिए फ्लोटिंग, आप किस रेट से लीजिए? फिक्स। तो ठीक है सर, तो ये इधर क्या पे करेगा? फिक्स्ड कितना? 6%। ये क्या पे करेगा? फ्लोटिंग कितना? एल प्लस टू, पक्का। तो वही चीज यहां लिखिए, ये फिक्स रेट पे, ये फ्लोटिंग रेट पे, ये इंटरेस्ट देगा फिक्स, ये देगा फ्लोटिंग, वही बात लिखी हुई है और कुछ नहीं लिखा। ये लिखोगे तो ज्यादा अच्छा, ठीक है। अब आईबी आप बाहर वाले को क्या दे रहे हैं? 6, तो चलो इंटरमीडिएरी आपको दे देगा 6, आपका टेंशन खत्म। आप बाहर वाले को क्या दे रहे हैं? एल प्लस टू, तो चलो इंटरमीडिएरी आपको दे देगा एल प्लस टू, बोलो आपका काम खत्म।
ठीक है यहाँ तक, ठीक है। अब क्या होगा, अब सीएमए इंस्टीट्यूट सुनो कैसे करता है, बस अब ध्यान से काम करना। आईबी आप कितना देने को तैयार थे, इट मींस आपको किस रेट पे उधार मिल रहा था। सर आपका डिजायर्ड बोरोइंग क्या था, एल प्लस वन पॉइंट फाइव, तो आप इधर दे दीजिए प्लस वन पॉइंट फाइव पर बात करते सर। लेकिन सीए इंस्टीट्यूट में तो डायग्राम अलग तरीके से बनाया जाता है, यहाँ जो बनाया जा रहा है वो मैं आपको, और आपका डिजायर बोरोइंग कितना है सर सेवन पॉइंट फाइव, तो बोले आप इसको दे दीजिए सेवन पॉइंट फाइव, हो गया। तो फायदा क्या, फायदा निकलेगा ना भाई, रुक तो जाओ थोड़ा सा। छह आया छह गया, इट मीन्स इसका अभी इफेक्टिव कॉस्ट पड़ रहा है L plus one point five, L plus two आया एल प्लस टू गया, तो इसका इफेक्टिव कॉस्ट अभी बिना गेन के पड़ रहा है सेवन पॉइंट फाइव। अब बताओ बैंक वाले ने कितना बचा लिया, this is most important. Sir साढ़े सात परसेंट आ रहा है, छह जा रहा है, तो बैंक वाले ने वन पॉइंट फाइव परसेंट तो बचा ही लिया। और सर एल प्लस वन पॉइंट फाइव आ रहा और दो जा रहा, मतलब पॉइंट फाइव परसेंट एक्स्ट्रा गया बैंक के पास से, तो उस हिसाब से बैंक वाले को एक परसेंट का बचत हो गया, एक परसेंट का। उसमें से वो अपना कमीशन काटेगा, कमीशन कितना लिखा है फिफ्टी बेसिस पॉइंट, तो माइनस कर दीजिए पॉइंट फाइव परसेंट, तो भी उसको गेन कितने का हो गया, पॉइंट फाइव परसेंट का गेन हो गया। अभी गेन बटेगा कैसे, सिक्सटी फोर्टी के रेशियो में, मतलब point six into point five into point six, यहां से माइनस हो जाएगा पॉइंट थ्री परसेंट और यहां से माइनस हो जाएगा पॉइंट टू परसेंट। मैंने गेन को बांट दिया। तो अब बताओ इफेक्टिव कॉस्ट कितना बढ़ा, L plus one point two percent और seven point three percent effective cost. ठीक है, वही चीज लिखा है, बस सीएमए इंस्टीट्यूट ने यहां थोड़ी सी गलती कर दिया, यहां पॉइंट थ्री तो यहां भी होना चाहिए पॉइंट थ्री। इट मीन्स पॉइंट थ्री इसको मिल रहा है, किसको, receive its share of gain from BT, BT से पॉइंट थ्री मिल रहा है, मतलब बीटी पॉइंट थ्री दे, दे रहा होगा इधर। ठीक है सर, और भी अल्टरनेटिव तरीके स्वैप मैंने जो करवाया वैसे भी कर सकते हो। इफेक्टिव कॉस्ट में थोड़ी सी इनकी गलती है, ये सेवन पॉइंट टू परसेंट ना आकर ये सेवन पॉइंट थ्री परसेंट आएगा, बाकी सब ठीक है।
ठीक है, ठीक है सर, वैसे ये क्वेश्चन डिस्कस नहीं करना चाहिए थे ऑलरेडी। क्वेश्चन नंबर थ्री, इस पे डाउट्स आ रहे थे बच्चों के, क्वेश्चन नंबर थ्री पे डाउट्स आ रहे थे, एक बार पढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री तो पढ़े। यस सर, बच्चों की डिमांड भी थी सर इस क्वेश्चन को समझाइए, एक्चुअल में ये क्वेश्चन समझ में नहीं आया। Question number three, Union Banker Limited offer the following interest rate of two of its customer for a loan 150 crore repayable in सात साल। दो कंपनी है, धर्म कंपनी, स्मूथ कंपनी, और बिजनेस क्या करते ये बता रखा, बिजनेस से हमें कोई मतलब नहीं। ये कितने साल से इंडस्ट्री में? 25 सालों से, और ये सिर्फ डेढ़ साल हुआ। इसका मतलब समझ रहे हो, 25 साल से इंडस्ट्री में, इसका मतलब है कि लोग उस पे, बैंक उस पे ज्यादा ट्रस्ट करेगा। अगर दोनों में से किसी एक को लोन देना है तो मैं उसको लोन दूँगा 25 साल वाले को। अगर इसको लोन देना भी पड़ा तो रेट ऑफ इंटरेस्ट ज्यादा होगा। ये मार्केट लीडर है और ये मार्केट एक्सटेंट है, ठीक है। इसका रेटिंग देखना A double A, A double plus, मतलब डबल ए रेटिंग है इसका, ए प्लस प्लस रेटिंग है, डबल ए तो नहीं, ए प्लस प्लस। और इसका रेटिंग क्या है? B plus. इंपॉर्टेंट ये, इसका फ्लोटिंग रेट कितना दिया है? माइबोर माइनस पॉइंट फाइव। इसका मतलब जो माइबोर का रेट होगा उससे भी कम लगेगा इसको तो इंटरेस्ट, पर इसको माइबोर प्लस वन परसेंट। तो बताओ कौन ज्यादा फायदे में? सर धर्म कंपनी। कितने फायदे में? कितने फायदे में सर? एक परसेंट से भी ज्यादा फायदे में। यस, कितने फायदे में? वन पॉइंट फाइव परसेंट। और फिक्स में भी इसी को फायदा, कितने का फायदा है? टू पॉइंट फाइव परसेंट। बोलो किस रेट से उधार लेना चाहेगा? सर फ्लोटिंग में भी फायदा है, फिक्स में भी फायदा है, पर फिक्स में कंपैरेटिव ज्यादा फायदा है फ्लोटिंग के, है ना, कंपैरेटिव एडवांटेज। तो उस हिसाब से इसको फिक्स रेट से उधार लेना चाहिए। पर ये फिक्स से उधार नहीं ले रहा होगा, ये किससे उधार लेना होगा? अगर फिक्स से उधार लेना चाहिए और फिक्स से ही अगर वो उधार ले लेता है तो फिर तो बात ही खत्म यार, स्वैप नहीं हो सकता। तो किससे उधार ले रहा होगा? फ्लोटिंग से, है ना। और गेन आएगा तो ऐसे बांट लेना। Assuming principal amount is repaid at the end of 7 year, what is the effective gain percentage as well as in the value of value में भी पूछा है। For both the company if they enter into a swap arrangement for reducing interest rate, और net interest cost भी बताना in percentage for both the company. इस क्वेश्चन में समस्या ये है कि डिजायर्ड बोरिंग बताया नहीं।
मतलब किस रेट से ये उधार ले रहा है, लेना चाहते वो नहीं बताया, फ्लोटिंग चाहते कि फिक्स चाहते। तो यहाँ तो सर आपको ही दिमाग चला, बस इस क्वेश्चन में ये एक समस्या। तो सर दिमाग कैसे चलाएँगे? दिमाग में बोलो इसको किस रेट से उधार लेना चाहिए, फिक्स। पर मालूम है इसका डिजायर्ड बोरोइंग फिक्स नहीं होगा, फ्लोटिंग होगा, और इसका क्या होगा, फिक्स। लिखा नहीं है पर कहीं ना कहीं अगर मैं इसका डिजायर्ड बोरोइंग फिक्स ही लिख देता हूं तो स्वैप ही नहीं हो सकता। बस इसके बाद क्या करना है, इसके बाद डायग्राम बनाना है, बना देता हूं इस क्वेश्चन में। डी एस बैंक किस रेट से उधार लेना है इसको एक्चुअल में, फिक्स। सर फिक्स से वो लेना नहीं चाहता, पर फिक्स से हम कहेंगे कि आप फिक्स से लो, हालाँकि वो डिजायर क्या चाहता है, फ्लोटिंग। ये मैंने कॉमन सेंस से लिखा। It means ये कितना देगा बाहर, दस। ये क्या, वैसे तो फिक्स, पर ये एम प्लस वन परसेंट, अब इधर से आ जाएगा दस का टेंशन खत्म, इधर से आ जाएगा एम प्लस वन का भी टेंशन खत्म। बी एक्चुअल में आपका डिजायर्ड बोरिंग है एम माइनस पॉइंट फाइव परसेंट, और ये इधर दे देगा कितना, ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट। ठीक, सिंपल। दस गया दस आया, तो मतलब इसका अभी बिना गेन को कंसीडर करे एम माइनस पॉइंट फाइव परसेंट, और इसका कितना बड़ा है ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट, बिना गेन को कंसीडर। अब देखते हैं गेन कितना हो, आराम से ये यहाँ सोचना पड़ेगा। सर ट्वेल्व पॉइंट फाइव आया और टेन गया, मतलब हमने बचा लिया two point five. Sir M minus point five आया और एम प्लस वन देना, मतलब एक्स्ट्रा कितना जा रहा है सर, एक्स्ट्रा जा रहा है वन पॉइंट फाइव परसेंट, तो कितने परसेंट का गेन हो गया, वन परसेंट। बैंक के कमीशन के विषय में कुछ बोला नहीं है, तो बांट लेते सिक्सटी फोर्टी के रेशियो में, तो बताओ गेन कितना आ गया, इधर पॉइंट सिक्स परसेंट और इधर पॉइंट फोर परसेंट, तो इफेक्टिव कॉस्ट कितना पड़ा, M minus one point one percent.
और इसको 12.10 परसेंट, ठीक है। तब अब पहले बिना गेन माइनस करे हमको देना था जो एम है, जो माइबोर है, उससे 0.5% कम, लेकिन अब जो देना पड़ेगा वो जो माइबोर है उससे 1.10% कम, ठीक है ना। तो इफेक्टिव कॉस्ट गेन निकालना है रुपीस में, रुपीस में निकल सकता है। 150 करोड़ का 0.6% और 0.4% बनाया होगा क्वेश्चन, ये 0.6% 0.4% का गेन है, ये गेन 1% निकाला, ठीक है। इफेक्टिव कॉस्ट माइबोर माइनस वन पॉइंट वन और 12.1, गेन दिख रहा है, 150 करोड़ से मल्टीप्लाई कर दिया तो आ गया 90 लाख। टोटल 7 साल में गेन है तो 7 साल का टोटल मिलाकर कितना गेन इस तरह से उन्होंने निकाला, ठीक है, हो जाएगा, ठीक है। चलिए जी आगे, क्वेश्चन नंबर 4, ये आया था जून 2019 में। इसमें भी सीएमए इंस्टीट्यूट ने गलती किया है, पर ठीक है, जो गलती किया मान लो, और क्या है। It means मैं कमीशन के मैटर पे कहना चाहता हूँ, यहाँ लिखा है फुली बॉर्न बाय वाई, और सीएमए इंस्टीट्यूट ने इसको इग्नोर करके क्वेश्चन बनाया। हालाँकि जिन बच्चों को मैंने करवाया हूँ, जिन्होंने मुझसे क्लास लिया है, मैंने बताया है कि क्या करना है करके, ठीक है। पर अब अगर सीएमए इंस्टीट्यूट में बॉर्न बाय वाई, पूरा की पूरा कमीशन कौन दे रहा है, वाई दे रहा है, उसको इग्नोर कर देता हूं तो फिर तो कोई दिक्कत की बात नहीं, ठीक। बाकी तो हो जाएगा ये क्वेश्चन, डाउट आएगा तो पूछ लेना, बाकी हो जाए। और क्वेश्चन नंबर 5 किसके जैसा है, क्वेश्चन नंबर 1 जो करवाया है ना उसी के जैसा क्वेश्चन नंबर सेम है, कुछ भी अंतर नहीं, मेरे ख्याल से कर लोगे। और इसके बाद सिंपल क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 6, ये तो बिल्कुल आराम से हो जाएगा, दिसंबर 2017 में आया, 8 नंबर का। कोशिश करना ये शब्द लिखने की, अगर नहीं भी लिखते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं, जैसा मैंने करवाया था वैसे भी कर लोगे। तो बहुत सारे अल्टरनेटिव है स्वैप, स्वैप डील के, स्वैप डिजाइन करने के, आंसर उतना ही आएगा, ठीक है सर। तो Interest Rate Risk Management में मुद्दे की बात यह है कि अधिकतर क्वेश्चन, अधिकतर के सारे ही क्वेश्चन कहाँ से आए, इंटरेस्ट रेट से। तो अगर देखा जाऊं तो डेरिवेटिव पूरा खत्म है, Interest Rate Risk Management भी खत्म। पेपर आपको आज या कल मिल जाएगा। Interest Rate Risk Management का टेस्ट लेना है कि नहीं लेना, आप ग्रुप में मुझे मैसेज करना, तो उस हिसाब से पेपर सेट कर दूंगा। चेक करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम है।
कल से एक काम करो, कल और परसों दो दिन फॉरेक्स करो, कल और परसों फॉरेक्स। फिर सेम क्वेश्चन एक लिस्ट लेकर आऊंगा जिसमें बताऊंगा सीए और सीएमए में कॉन्फ्लिक्ट कहाँ है और हमको क्या फॉलो करना है। फॉरेक्स में भी ये बात करूंगा। फॉरेक्स के बाद होगा कैपिटल बजटिंग, उसके बाद होगा लीजिंग। तो बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक तो हमारे खत्म हो जाए। कैपिटल बजटिंग भी आएगा, लीजिंग भी आएगा, थोड़ा सा वेट करो, पहले फॉरेक्स कर लेते हैं उसके बाद। ठीक है जी, thank you so much, bye bye.